Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज मैं आपके लिए लाई हूँ कच्ची हल्दी वाला दूध। तो फ्रेंड्स, आप मेरे पास देख रहे हैं ये कच्ची हल्दी है और मैं आज आपको इसका दूध बना के दिखाऊंगी और ये कैसे यूज़फुल है वो भी बताऊंगी। तो चलिए पहले हम इसको बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर छोटी सी दो दो गिलासी होती हैं वो दूध लिया है और ये रात का समय है। रात को मेरे मदर इन लॉ और फादर इन लॉ दूध पीते हैं तो उनके लिए मैं ये दूध बना रही हूँ। तो मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड कर दी है क्योंकि वो लोग इसको लाइक करते हैं, बट मैं बिना चीनी वाला दूध पीती हूँ। तो ये जो कच्ची हल्दी है इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको इस तरीके से आप ग्रेटर की हेल्प से घिस लीजिए। कच्ची हल्दी फ्रेंड्स सर्दियों में तो बहुत ही गुणकारी है, ये आपको इजीली किसी भी बाज़ार में मिल जाएगी। और देखिए कितनी फ्रेश हल्दी है एकदम, और ये फ्रिज में रखी रहती है, कोई ख़राब नहीं होती है। और आप इसको चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं, सर्दी में ये कोई ख़राब नहीं होती है। और ये बहुत ही यूज़फुल है आपकी हड्डियों के लिए, आपकी हड्डियों को मजबूत बनाती है। तो इसको इसमें आप ये कम से कम एक चम्मच हल्दी होगी, इसको मैंने दूध में ऐड कर दिया है। और आप इस दूध को गर्म कर लीजिए एक उबाल आने तक, ताकि जो इसकी हल, कच्ची हल्दी के गुण हैं वो इसमें अच्छे से मिल जाएं। तो सर्दियों में अगर आप रोज़ रात को ये दूध पीते हैं तो आपको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो देखिए फ्रेंड, दूध में एक उबाल आ चुका है। अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी और इसको छान कर हम पीने के लिए रेडी कर लेंगे। तो अब हमारा दूध जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। <clears throat> तो फ्रेंड्स, ये जो कच्ची हल्दी होती है ये सर्दियों में बहुत ही गुणकारी होती है, आपकी हड्डियों को मजबूत बनाती है, इम्यून सिस्टम को अच्छा करती है। इसमें एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही यूज़फुल होते हैं। और ये दूध देखिए कितना फ्रेश और फ्रेश आपको लग रहा होगा और बहुत ही अच्छा ये दूध है आपके लिए, आपकी सेहत के लिए। तो आपको कच्ची हल्दी का यूज़ ज़रूर करना चाहिए अपने खाने में और रात को दूध में ज़रूर इसको डालकर पिएँ तो आपकी सेहत बहुत ही बढ़िया रहेगी और आपको इसका बहुत ही अच्छा गुण लगेगा। तो ये जोड़ों के दर्द के लिए और शरीर के जो प्रॉब्लम्स हो जाती हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और इस जो ये समय चल रहा है इसमें तो ये कच्ची हल्दी आपके लिए एक रामबाण इलाज है। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो इसको अपने डेली लाइफ में आप यूज़ कीजिए। आप इसको इस तरीके से घिस के सब्जी में भी डाल सकते हैं और ये कच्ची हल्दी आपके लिए बहुत ही गुणकारी रहेगी। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.